नमस्कार and I welcome you all to Altruistic News. मैं हूँ प्रिंस धवन। नाउ फ्रांस में फिर से प्रोटेस्ट की वीडियोस वायरल हो रही हैं। अब आप सोच रहे होंगे अभी तो कुछ टाइम पहले प्रोटेस्ट की इतनी ज्यादा वीडियोस आई थी। हाँ दोस्तों, ये प्रोटेस्ट तब से ही चल रहे हैं और अब तक चल रहे हैं। पहले प्रोटेस्ट का रीजन अलग था, पहले कुर्दिश और मोरक्को वाला रीजन था, लेकिन अब प्रोटेस्ट का रीजन अलग हो गया है। और एक बात सोचकर काफी अजीब भी लगता है, फ्रांस में प्रोटेस्ट चल रहे हैं लेकिन फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं वो चले गए हैं चाइना अपनी यात्रा पर। फ्रांस की बात तो हम करेंगे इस वीडियो में, और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि भारत को भी इस प्रकार का खतरा क्यों है, ये चीज मैंने क्यों लिखी है यहाँ पर। तो चलिए पहले जानते हैं करंट सिचुएशन क्या चल रही है फ्रांस में, किस बात पर ये प्रोटेस्ट भड़के हुए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर कितने वायलेंट प्रोटेस्ट चल रहे हैं यहाँ पर, सब कुछ तोड़ा फोड़ा जा रहा है, पुलिस के कंट्रोल से बाहर चला गया है सब कुछ। और यहाँ के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ये चले गए हैं चाइना अपनी यात्रा पर अपने दोस्त शी जिनपिंग से मिलने। यहाँ पर आप इनका ट्वीट भी देख सकते हैं, thank you Guangzhou, long live the friendship between France and China, merci Canton, viva. इन्होंने फ्रेंच में कुछ लिखा हुआ है। और इनके देश में क्या हो रहा है दोस्तों, इनके देश में तो इनका जो फेवरेट रेस्टोरेंट था वो भी प्रोटेस्टर्स ने तोड़ दिया है वहाँ पर। यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हो, protesters in Paris have attacked one of French president Emmanuel Macron favourite restaurants. इनके रेस्टोरेंट को भी नहीं छोड़ा, इतने ज्यादा भड़के हुए हैं। लेकिन किस बात से भड़के हुए हैं दोस्तों, इमैनुअल मैक्रोन एक लॉ लेकर आए थे जिसमें इन्होंने रिटायरमेंट एज जो पहले 62 थी उसको 64 कर दिया था। इसी बात से लोग इतने ज्यादा भड़के हुए हैं। पहले ट्रेड यूनियंस ने उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन इमैनुअल मैक्रोन भी नहीं माने और उसके बाद से ही वायलेंट प्रोटेस्ट चले हुए हैं फ्रांस में। काफी बुरी हालत हो चुकी है उनकी। अपने प्रेसिडेंट के फेवरेट रेस्टोरेंट को तो तोड़ा ही, साथ ही साथ इन्होंने ब्लैक रॉक के हेडक्वार्टर्स को भी स्टॉर्म कर दिया, वहाँ पर पूरा कंट्रोल ले लिया, पुलिस के कंट्रोल से सब कुछ बाहर चला गया। दोस्तों, रिटायरमेंट एज बढ़ाने का इशू जनवरी से चल रहा है, जब से गवर्नमेंट ने अनाउंस किया तब से ये इशू चल रहा है, लेकिन तब भी इनके प्रेसिडेंट नहीं माने और अपनी स्पेशल पावर का यूज करते हुए ये लो ले आए, जिससे लगभग एक मिलियन लोग तुरंत ही सड़कों पर आ गए थे। और अभी बताया जा रहा है कि पाँच मिलियन से ज्यादा लोग प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जरा एक बार आप खुद सोचिए, फ्रांस की टोटल पॉपुलेशन सिर्फ 6.77 करोड़ है और उसमें से पाँच मिलियन लोग सड़कों पर आ चुके हैं और पुलिस के कंट्रोल से सब कुछ बाहर जा चुका है। ये हालत चल रही है दोस्तों फ्रांस की आजकल। फ्रांस के बारे में एक कोट काफी पॉपुलर है, when France sneezes all of Europe catches cold. जब फ्रांस छींक मारता है पूरे यूरोप को बुखार हो जाता है। क्या ये सच है दोस्तों? जहाँ तक इस प्रोटेस्ट की बात है, इस इशू की बात है, उस केस में तो ये सच नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन भारत का इससे क्या कनेक्शन है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो, जो बाकी यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ पर रिटायरमेंट एज बढ़ाने की बात हो रही है, लेकिन फ्रांस में एज घटाने की बात हो रही है। तो बाकी कंट्रीज में ये कैसे रिफ्लेक्ट हो सकता है, आप खुद ही सोचिए। जैसे यूनाइटेड किंगडम, यहाँ पर 66 से 67 रिटायरमेंट एज करने की बात चल रही है और उसके बाद 67 से 68, और वहीं फ्रांस में इसका उल्टा 64 से 62 रिटायरमेंट एज कर दी गई है। इनकी इकोनॉमिक हालत भी कुछ इस तरह की है कि इनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं है। इसी चीज को लेकर वहाँ पर इतना ज्यादा प्रोटेस्ट चला हुआ है।
ये तो बात हुई यूरोप की, लेकिन इंडिया का क्या कनेक्शन है इससे, वो भी अभी आपको पता चलेगा। दोस्तों, आप सभी को पता होगा इंडिया में एनपीएस वर्सेस ओपीएस का मुद्दा कितना ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है आजकल। जब से कांग्रेस गवर्नमेंट ने हिमाचल, राजस्थान और आप गवर्नमेंट ने पंजाब और कांग्रेस गवर्नमेंट ने छत्तीसगढ़ में वापस ओपीएस को इंप्लीमेंट किया है, तब से ये मुद्दा कितना लाइमलाइट में आ गया है। ये भी कुछ रिटायरमेंट एज जैसा ही इशू है। जो फ्रांस में रिटायरमेंट एज का इशू चल रहा है, वर्कर से रिलेटेड है, उसी तरह हमारे देश में एनपीएस और ओपीएस का इशू काफी ज्यादा हाईलाइट हो रहा है आजकल। 2024 के इलेक्शंस भी आने वाले हैं, वहां पर भी इसको उठाया जाएगा 100% और लोगों को भड़काने की कोशिश भी हो सकती है। हम तो यही चाहते हैं ऐसा ना हो, एनपीएस वर्सेस ओपीएस का इशू भी पीसफुली सॉल्व हो जाए, जो कि हो जाएगा, ऐसा ही हम मानकर चलेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, जय हिंद।